हमेशा की तरह एक बार फिर से एलन स्टूडेंट्स ने अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर भारत का नाम बढ़ाया है। जी हाँ, छः International Olympiad के रिजल्ट आए हैं और उनमें भारत के उनतीस बच्चों का सिलेक्शन हुआ है, जिसमें से 19 बच्चे अकेले ALLEN Institute के हैं। चलिए बातचीत करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि फ़िलहाल जो स्टूडेंट्स ने हमारा मान बढ़ाया है उसके बाद में एलन परिवार में कितनी खुशी है। सर, सबसे पहले तो आप सभी को बहुत बहुत बधाइयाँ। कैसा लग रहा है सर?
बहुत ही अच्छा लग रहा है। हम सब बहुत ही एक्साइटेड हैं, बहुत ही खुश हैं और बहुत बहुत शुभकामनाएं देते हैं इन बच्चों को कि इंटरनेशनल जाकर भी अपना नाम रोशन करें, अपने पेरेंट्स का नाम रोशन करें, अपने देश का नाम रोशन करें और हमारा नाम रोशन करें। इनको सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं भी।
कैसे पॉसिबल हुआ सर ये?
ये एक बहुत ही लंबी कंसिस्टेंट एफर्ट्स है जहाँ पे एलन का सिस्टम, इन बच्चों का खुद का धैर्य, इनकी मेहनत, इनके पेरेंट्स का हमारी टीम पे, हमारे सिस्टम पे ट्रस्ट और एक लंबी जर्नी जिसमें किसी किसी बच्चे की दो साल की जर्नी है, तीन साल की जर्नी है जो तैयारी है और हमारी जो एक्सपर्ट फैकल्टी टीम है उनके एफर्ट्स। तो ये बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो मिल के काम करते हैं और हर एक फैक्टर का महत्व बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये आप यूँ समझिए कि जिस तरीके से स्पोर्ट्स के अंदर में अंतर्राष्ट्रीय जाना एक बहुत बड़ा अचीवमेंट होता है, टीम इंडिया से सिलेक्ट होना, तो ये चार स्टेज का एग्ज़ाम होता है जहाँ पे जब फाइनल स्टेज के अंदर में सिलेक्शन होता है तो ये भारत सरकार की आ, के लिए भी एक प्रेस्टिजियस सिलेक्शन होता है। तो ये दबाव, प्रेशर भी महसूस करना होता है, उसको भी ओवरकम करना होता है और क्या माध्यम है, किस तरीके से तैयारी की जाए, अलग अलग स्टेजेस के एग्ज़ाम कैसे किए जाए। सो ये एक लंबी जर्नी है।
सर, जिन बच्चों को आपने खुद पढ़ाया है, आपके साथ वो रहे हैं, या कह सकते हैं कि हर वक्त आपने उन्हें गाइड किया है, आज वो भारत का प्रतिनिधित्व करेंगे दूसरे देशों में जाके, कितना गर्व की बात है।
देखिए मैम, हम देखते हैं इन बच्चों को कि ये हमारे पास में सिक्स क्लास से ही आ जाता है और सिक्स क्लास से हमारे पास इतना समय हमको मिल जाता है कि हम इनको एकेडमिक एक्सीलेंस जो है वहाँ तक पहुँचा सकें। तो मैं दरअसल अभी पढ़ाता नहीं हूँ, बच्चों को गाइड मेंटर कर रहा हूँ। इन बच्चों की एक प्रॉपर केयरिंग और इनको जितनी भी प्रॉब्लम्स जो एकेडमिक्स में आती है, डाउट्स आते हैं, ठीक है, एक प्रॉपर वे में इनकी क्लासेस जो है वो रेगुलर चलती रहे, कहीं भी कोई दिक्कत है तो वो सॉल्व होती रहे। और हम इनसे पर्सनली जैसे पेरेंट्स से और बच्चों से पर्सनली मीटिंग कर करके इनके बारे में फीडबैक लेते रहते हैं। तो ये सारी प्रोसेस जो है एक सीक्वेंस होता है जहाँ पे बच्चा जो है क्लास में आ रहा है, अच्छे से क्लास अटेंड कर रहा है, उसकी प्रॉब्लम सॉल्व हो रही है, वो किस तरह से सोच रहा है और उसके जो फीडबैक है वो पेरेंट्स के थ्रू हमको मिलते हैं। तो इन सबको देखते हुए हम बच्चों को गाइड कर पाते हैं।
और ये सब बच्चे क्योंकि इतना समय मिलने के बाद हम इन पे बहुत अच्छे से वर्क कर सकते हैं और यही कारण है कि ये बच्चे जो है वो इंटरनेशनल जा रहे हैं। ऐसा।
अभी सर मैंने प्रेस नोट देखा तो उसमें मैंने आपने एक कोट उसमें दिया हुआ है कि जो स्टूडेंट्स इतने आगे बढ़ते, इतनी मेहनत के बाद उनका सिलेक्शन होता है, तो सरकार को उनके लिए कोई स्टेप लेना चाहिए उसके बारे में।
हमारी हमारी रिक्वेस्ट है कि जैसे स्पोर्ट्स में कोई भी इंटरनेशनल जाता है, सो गवर्नमेंट के लेवल पर लोग उनसे मिलते हैं, उनकी हौसला अफजाई करते हैं, उनको मोटिवेट करते हैं। तो ये सब बच्चे भी इंडिया को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, वो स्पोर्ट्स में करते हैं, एजुकेशन में कर रहे हैं, तो उनको भी इस तरह का मोटिवेशन मिलना चाहिए और इनको और भी कोई फैसिलिटी अगर मिलनी मिलने की ज़रूरत है सो और अच्छे से मिले, तो यही हम गवर्नमेंट से भी रिक्वेस्ट करना चाहते हैं।
सर दूसरे स्टूडेंट जो हैं, जो इनको देख रहे हैं कि वाकई आज ये कितना गर्व की बात है हम सब के लिए कि इतने सारे देशों के सामने भारत का नाम जाएगा, तो वो दूसरे स्टूडेंट जो देखते हैं वो मोटिवेट होते हैं, पेरेंट्स जो हैं उन्हें भी लगता है कि हमारा बच्चा भी कर सकता है।
आ, बहुत सारे बच्चों को मोटिवेशन मिलता है इन बच्चों की सफलता से और यही शायद एक रीज़न है कि साल दर साल पेरेंट्स का विश्वास एलन के ऊपर में, बच्चों का विश्वास एलन के ऊपर में बढ़ता जा रहा है और हम सब कहीं एक दूसरे के मोटिवेशन से ही चलते हैं। तो लक्ष्य हमारा कुछ भी हो सकता है, अंतर्राष्ट्रीय जाना लक्ष्य हो सकता है, अंतर्राष्ट्रीय नहीं जाना, आ, कुछ और आ, भी मेरे जीवन में लक्ष्य हो सकते हैं, लेकिन ये बच्चों का जो ये मेहनत, लगन, समर्पण, त्याग, तपस्या, एक जैसे सर ने बताया कि सिक्स स्टैंडर्ड से आप आ जाते हो तो इतना फोकस्ड होके चलना, तो ये बच्चे बारंबार बच्चों के बीच में जाके ये मैसेज देते हैं कि हाँ संभव तो है, अगर आप ठान लें एक बार तो किया जा सकता है।
स्टडी के साथ में कंपटीशन की तैयारी कितना मुश्किल है और एलन ने उसे कैसे सपोर्ट किया?
एक्चुअली अलग अलग क्लास में बच्चों के अलग अलग टारगेट होते हैं, तो हम देखते हैं कि उनका जो रेगुलर टारगेट है, उनके स्टैंडर्ड की जहाँ पे हम बात करते हैं, जिस स्टैंडर्ड में वो पढ़ रहे हैं उसको करते हुए ये अपने स्टैंडर्ड से टू और थ्री इयर्स अहेड वर्क करते हैं एकेडमिक्स में। जैसे किसी भी Olympiad की बात करें तो वहाँ पे उस स्टैंडर्ड से दो तीन स्टैंडर्ड हायर डेप्थ आती है, ठीक है, तो उसको पढ़ने के लिए इनको काफ़ी समय की ज़रूरत होती है। हम उसको ऐसे प्लान करते हैं, पूरा एक शेड्यूल हम खुद बनवाते हैं बच्चे से कि बेटा आपको इस तरह से अपने एकेडमिक्स को आगे लेके चलना है। तो कहीं ना कहीं उस बच्चे का अंडरस्टैंडिंग, ग्रास्पिंग बहुत अच्छा होता है कंपेरेटिवली बाकी बच्चों से, है ना। सबसे पहले हम उसको आइडेंटिफाई करते हैं, उसकी नेचर क्या है, उसका रूटीन किस तरह का रहता है, फिर उसमें हम जहाँ भी कुछ कमियाँ होती है उसमें हम उनको गाइड करते हैं और फाइनली एकेडमिक्स को प्लान करके और फिर उनको पढ़ाते रहते हैं और उस तरह से ये प्रिपरेशन चलती रहती है बच्चों की।
सर मेरा एक आखिरी सवाल आपसे, जो स्टूडेंट और पेरेंट्स आपको देख रहे हैं उन्हें आप क्या कहेंगे?
मैं बस यही कहूँगा स्टूडेंट से कि अपनी मेहनत करते रहिए, रिजल्ट्स कभी अप डाउन चलते रहते हैं, कभी सिलेक्शन होता है कभी नहीं होता है, और किसी भी एग्ज़ाम के बेस पे आप अपने टैलेंट को जज नहीं कर सकते। जो सेलेक्ट होते हैं उनको बहुत बहुत बधाई शुभकामनाएं, और जो नहीं हो पा रहे हैं किसी कारण से उनके लिए this is not the end of the road, वो आगे बहुत अच्छा करेंगे, मैं पूरा विश्वास है। और पेरेंट्स से भी यही रिक्वेस्ट है कि लगातार अपने बच्चों को मोटिवेट करते रहिए, उनकी हेल्थ का ध्यान रखिए, और थोड़ा सा हम बच्चों को आजकल योगा मेडिटेशन की तरह हम भी गाइड करते हैं कि बच्चे सब करें ताकि उनकी हेल्थ मेंटली भी अच्छी रहे, फिट रहें और पेरेंट्स से भी रिक्वेस्ट है कि ये भी रेगुलर बेसिस पे अपने बच्चों को इसके लिए प्रमोट करें।
छह International Olympiads में भारत का प्रतिनिधित्व करने वाले स्टूडेंट्स हमारे साथ हैं, चलिए उनसे बातचीत करते हैं। सबसे पहले तो आप सभी को बहुत बहुत बधाइयाँ, मैनी मैनी कॉन्ग्रेचुलेशन।
अच्छा तो लगेगा ही, भारत को रिप्रेजेंट करने का मौका मिला है तो खुशी तो मिलती है।
जो और स्टूडेंट्स आपको देख रहे हैं, जो वाकई वो भी चाहते हैं कि वो भी भारत का प्रतिनिधित्व करे दूसरे देशों में जाके, उन स्टूडेंट्स को क्या कहोगे और कितना अच्छा महसूस कर रहे हो?
अ, अभी तो बहुत अच्छा महसूस कर रहा हूँ क्योंकि ये ड्रीम कम कम ट्रू था कि भारत को रिप्रेजेंट करना है। और जो बच्चे इसकी तैयारी कर रहे हैं मैं उनको यही बोलूँगा कि आप दिमाग में ये नहीं लेके चलिए कि आपको टीम में सेलेक्ट होना है या आपको मतलब इतना करना ही है। आप बस फोकस कीजिए अपनी पढ़ाई पे और आप बस ये दिमाग में लेके चलिए कि आप जो कर रहे हैं सो अच्छा कर रहे हैं।
IJSO को Indian team में सेलेक्ट होने के बाद बहुत उत्साहित और गर्वित महसूस कर रहा हूँ।
इसके साथ ही अभी अगर स्टडी की बात करें और उसके साथ साथ कंपटीशन, यानी कि दोनों की तैयारी आपने करी, तो वो कैसे मैनेज किया?
उसको मैनेज करने के लिए मैंने अपने टाइम का पहले डिवीज़न किया कि इस दिन मुझे ये पढ़ना है, आज मुझे इसकी तैयारी में ज़्यादा फोकस करना है। उस तरह से मैंने मैनेज किया और अपने जो भी आगे जो टेस्ट मुझे देने हैं उस हिसाब से अपना शेड्यूल मैंने वीकली प्लान किया।
एलन सिस्टम ने आपकी कैसे हेल्प?
लाइक कंटिन्यूस मेंटरिंग, हमारे टीचर्स हमेशा हमारे साथ रहते थे, हमें गलतियों पे हमें गाइड करते थे, टेस्ट्स होते थे।
Feeling very happy and proud to represent India at the international stage, to hold the flag, and I'm very happy now.
What you want to say to other students?
Uh, well, what I want to say to other students is that I know for a fact that all the three people who got selected worked really hard, and that whenever you go to an exam, attempt it with a clear mind, with focus. That's it.
What's next?
Well, next is of course preparing for the international stage, and then I have the 10th boards coming up, so that also.
Allen system के बारे में क्या कहेंगे? एलन ने कितना सपोर्ट किया?
एलन ने पूरी जर्नी में काफ़ी सपोर्ट किया था, स्टार्टिंग से लेकर हर एक लेवल के लिए उस हिसाब से अकॉर्डिंगली पढ़ाई की थी। जिस लेवल में जिस लेवल की पढ़ाई की ज़रूरत है और सेकंड स्टेज में प्रैक्टिकल की जो ज़रूरत पड़ती है वो अच्छे से करवाई गई थी। टीचर्स के द्वारा गाइडेंस भी दी गई थी, जब प्रॉब्लम आई थी उनको कैसे ओवरकम करना है वो सब एलन ने अच्छे से हेल्प की।
एलन ने बहुत मदद की क्योंकि उन्होंने हमेशा हमें गाइड किया। एस्ट्रोनॉमी बहुत ही मतलब रिलेटिवली न्यू सब्जेक्ट है जो कि स्कूल करिकुलम में नहीं आता है, तो उन्होंने हमें स्टार्टिंग से एंड तक एकदम बेसिक से एकदम एडवांस लेवल तक हमें एस्ट्रोनॉमी पढ़ाया है। और फिर OCSC में भी हमें बहुत ज़्यादा हेल्प मिली क्योंकि जो यहाँ पे ऑब्जर्वेशनल टेस्ट या ऑब्जर्वेशनल जो नाइट्स हुए थे यहाँ पे रामगढ़ में जाके हुए थे, तो उससे भी बहुत ज़्यादा हमें हेल्प मिली थी OCSC में।
इस रिगार्ड में एलन ने बहुत हेल्प की है। जैसे हमारे टेलीस्कोप की की सेशंस हुए थे, हमें एस्ट्रोनॉमी की जो थियरी है उसमें अच्छे से ट्रेन किया गया था। ये सब आगे जाके फिर OCSC में बहुत ही हेल्पफुल साबित हुआ और इसीलिए एक तरह से कह सकते हैं कि मैं Indian team तक पहुंच पाया।
एलन ने काफ़ी हेल्प की मेरी। मेरे जो टीचर हैं फिज़िक्स के टीचर, मैं उन्हें स्पेशली thanks कहना चाहूँगा कि उन्होंने यहाँ तक मुझे सपोर्ट दिया और यहाँ तक मुझे यहाँ तक मुझे लाने, यहाँ तक मेरे आने का कारण बने। यहाँ के जो नॉन एकेडमिक स्टाफ है वो भी काफ़ी हेल्पफुल रहा है पूरी जर्नी में।
Uh, well, the Allen workshop really helped us because uh, one, as others said, astronomy is not a mainstream subject. So what to study and how to study, the Allen sirs were incredibly helpful. The tests were also helpful, and they also took us to a field trip, which really helped with the observation part, because that is not something that you can study from textbooks or from other sources. Another great thing was that uh, because we all came together for the Allen workshop, we all knew each other much before the OCC camp. So that um, helped us to become friends faster and, you know, have a sense of companionship throughout the OCSC.
Thank you and all the best.
Thank you.